Welcome to AD Smart Classes. Good evening class, I am your English mentor Swati. चलिए हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम एक बार रिकॉल कर लेते हैं प्रीवियस क्लास का। तो उसके लिए हम सबसे पहले वर्ड देखते हैं आपका पेडियाट्रिशियन। पेडियाट्रिशियन किससे रिलेटेड होता है? पेडियाट्रिशियन होते हैं the doctors who treats pedos. Pedos means children को ट्रीट करना। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या था? ऑर्थोपेडिस्ट। ऑर्थो मीन्स होता है स्ट्रेट करना चीज़ों को, तो और पेडोज मीन्स चिल्ड्रन। तो जो एंशियंट टाइम पे चिल्ड्रंस की ग्रोथ को देखते थे कि उनकी हड्डियाँ प्रॉपर तरीके से ग्रो हो रही हैं, सीधी हैं कि नहीं, चीज़ें अपने तरीके से वर्क कर रही हैं कि नहीं, उसको बोलते थे। और आजकल के टाइम पे जो हड्डियों का डॉक्टर होता है उसको क्या बोलते हैं? ऑर्थोपेडिस्ट। आपने वर्ड भी सुना होगा ऑर्थो, डॉक्टर ऑर्थो लगा लो, तो कहाँ पे लगाओगे, क्यों लगाओगे? चीज़ें आपकी तरीके से, जैसे आपको झुकने में कई बार प्रॉब्लम होती है या जॉइंट्स में पेन होता है, तो उसके लिए आप क्या करते हो? डॉक्टर ऑर्थो यूज़ करते हो। दूसरा वर्ड था आपका ऑप्टिमेट्रिस्ट। ऑपिकोज मीन्स विजन, दृष्टि, और मैट्रिस मीन्स होता है मैट्रन। मैट्रन मीन्स मेजर करना, चीज़ों को नापना। तो आपने एक वर्ड पढ़ा होगा थर्मोमीटर। थर्मोमीटर क्या करता है बेसिकली आपका थर्मल टेम्परेचर मीन्स आपका टेम्परेचर जब नापता है, जब आपका ताप नापता है, उसको क्या बोलते हैं? थर्मोमीटर। एक वर्ड पढ़ा होगा आपने स्फिग्मोमैनोमीटर। ये क्या होता है? ये आपका बेसिकली किस लिए होता है? जो डॉक्टर होता है जब आपका टेम्परेचर, आपका जो हार्ट बीट होती है उसको चेक करता है, आपका ब्लड प्रेशर चेक करता है, उसके लिए ये वर्ड यूज़ होता है। और एक वर्ड आपका होता है बैरोमीटर। बैरो मीन्स क्या होता है? बैरन मीन्स होता है आपका वेट। जब आपका बैरोमीटर होता है, जब आप एक्यूप्रेशर, एयर का प्रेशर नापते हो, एयर का टेम्परेचर क्या है, उसके लिए जब आप एयर प्रेशर नापते हो तो उसको वर्ड क्या यूज़ करते हैं? बैरोमीटर यूज़ करते हैं। तो मीटर मीन्स क्या हो जाएगा? किसी चीज़ का मेज़र करना। अब नेक्स्ट वर्ड हम आज की क्लास का देखते हैं। आज की क्लास का हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या हो जाएगा? हमारा नेक्स्ट वर्ड है VARIOUS TYPE OF PRACTITIONERS। तो जो प्रैक्टिस करते हैं डॉक्टर अपनी अलग अलग फील्ड में अपने अपने केस में देखते हैं, जिसमें वो स्पेशलिस्ट है, वो किस तरीके से देखते हैं। तो पहला हमारा वर्ड है ऑर्थो मीन्स अभी आपने पढ़ा सीधा करना, स्ट्रेट करना। और डोंटिस्ट मीन्स क्या हो जाएगा? डेंटल केयर। जो आपको डेंटल केयर देते हैं तो उनको क्या बोलेंगे? अब आप यहाँ से वर्ड को ज्वाइन करके बता सकते हैं। ऑर्थो मीन्स सीधा और डेंटल मीन्स दांत, जो हमारे दांतों को सीधा रखता है। जो स्पेशली हमारे दांतों में वायर्स आप देखते होगे, कई लोग वायर्स पहनते हैं, तो वो क्या होते हैं? ब्रेसेस होते हैं ना। तो जो डॉक्टर्स वो आपको प्रोवाइड करते हैं उनको क्या बोलते हैं? ऑर्थोडोंटिस्ट। सेम इस तरह के और भी डेंटल केयर होते हैं, जैसे कि एंडोडोंटिस्ट। एंड मतलब एंडो मीन्स क्या हो जाएगा? इंटरनल। जब आपको कैविटी का सीवियर इशू होता है तो डॉक्टर बोलते हैं आपकी आरसीटी करनी पड़ेगी। RCT means root canal treatment करना पड़ेगा। और आपका एक वर्ड होता है पेरियोडोंटिस्ट।
पेरी मीन्स क्या होता है, आपने पढ़ा होगा मैथ्स में पैरीमीटर। तो पैरीमीटर मीन्स क्या होता है, जब आप चारों तरफ की वॉल का कैलकुलेशन करते हो, सम निकालते हो, तो आप उसको क्या बोलते हैं, पैरीमीटर निकालना। पेरी मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, चारों तरफ। जब आपको डेंटल इशू में चारों तरफ की बात की जाए तो क्या होता है, गम की बात होती है, गम हिंदी वाला नहीं english वाला गम, तो वो क्या होता है, जब गम को आपके डॉक्टर देखता है उसको क्या बोलते हैं, पेरियोडोंटस। और अगर आपको दांतों को निकलवाना है तो उसको क्या बोलेंगे, वो किस चीज़ के स्पेशलिस्ट के पास जाओगे आप, एक्सोडोंटस। तो आपके ती ये जो होते हैं डेंटल केयर के, पहला हो गया आपका ऑर्थोडोंटस, दूसरा है एंडोडोंटस जिसमें आप क्या करते हो, रूट कैनल ट्रीटमेंट, फिर आपका पेरियोडोंटस जो आपके गम का ख्याल रखता है, और है क्या आपका, आपका एक्सोडोंटस। इसके बाद हम चलते हैं next word psychologist. Psychologist word क्या हो जाएगा आपका, जो आपके इमोशंस पे ट्रीट करता है। ये बेसिकली आपको थेरेपी देता है, आपके मेंटल चीज़ों को सुनता है, आपके पास को सुनता है, आपकी बातों को सुनता है एक फ्रेंड की तरीके, उसको बोलते हैं। और इसी से मिलता वर्ड क्या हो जाएगा, साइकेट्रिस्ट। साइकेट्रिस्ट क्या करता है, आपको ट्रीटमेंट करता है मेडिसिन से और थेरेपी दोनों के बेस पे। ये आपका स्पेशलिस्ट, एक मेडिकल स्पेशलिस्ट होता है, एक डॉक्टर होता है प्रॉपर तरीके से, जो आपकी मेंटल इश्यूज़ को मेडिसिन और थेरेपी दोनों के साथ ठीक करता है। इसी का एक हो जाता है साइको एनालिस्ट। एनालिस्ट मीन्स क्या होता है, चीज़ों की एनालिसिस करना, चीज़ों के बारे में आप पर विचार करना। ये जो होता है साइकेट्रिस्ट का सबसे पहला वर्ड होता है, सबसे पहला स्टेप होता है। आपकी बातों को सुनेगा, आपके समझेगा एक एक प्री स्टेप के बाद कि आपको क्या प्रॉब्लम है, आपको अगर किसी तरह की इनसिक्योरिटी हो रही है, कोई भी परेशानी हो रही है, डिप्रेशन में हो या आपके साथ कुछ भी गलत हो रहा है या आप कुछ गलत फील कर रहे हो, तो उसके लिए वर्ड होता है। इसी से सेम रिलेटेड वर्ड होता है साइकोपैथ। पैथ मीन्स होता है डिसऑर्डर, डिजीज़ या किसी तरह का सफ़र, कष्ट होना। तो ये जो इस तरह के साइकोपैथ लोग होते हैं, इनके दिमाग में हमेशा कुछ भी क्रिमिनल टाइप की एक्टिविटीज़ चलती है कि हम अपने साथ ऐसा कर लें या किसी और के साथ ऐसा कर लें। इस तरह की जो दिमाग में उलझने चलती हैं, साइकोपैथी जिसे बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पैथ मीन्स क्या हो गया आपका, सफ़र करना, डिजीज़। तो आपका ये वर्ड हो जाएगा साइकोपैथ। इसी तरह का आपका एक वर्ड है ऑस्टियोपैथ। ऑस्टियो मीन्स क्या होता है, ऑस्टियो मीन्स होता है आपका बोन और बोन ब्लड वेसल्स के बारे में, इसमें हम अभी नेक्स्ट वर्ड में पढ़ेंगे। इसके बाद हम आते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड पे, क्या हो जाएगा नेक्स्ट वर्ड आपका, जेराट्रिशियन। जेरा मीन्स क्या होता है, ओल्ड। जेरा मीन्स क्या होता है, ओल्ड। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, जेरा मीन्स ओल्ड। ये आपका एक ग्रीक वर्ड है, तो जेरा से बना है आपका जेराट्रिशियन। ऐसे डॉक्टर जो आपके बेसिकली ओल्ड एज की problem, skin signs of ageing की जो प्रॉब्लम्स को ट्रीट करते हैं, उसको बोलते हैं जेराट्रिशियन। और एक वर्ड होता है इसी से मिलता हुआ जेरेंटोलॉजिस्ट। लॉजी मीन्स पढ़ाई करना, स्टडी, और जेरेंटो मीन्स जब ओल्ड एज के बारे में, ओल्ड लोगों के बारे में हम जाके बात करते हैं, उनके सोशल स्टेटस की, उनके इकोनॉमिक कैरेक्टर्स की, या फिर उस तरह का आप उनकी रिटायरमेंट की बात करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? जेरेंटोलॉजिस्ट। उनके बारे में स्टडी करना कि उनका क्या क्या इकोनॉमिक स्टेटस होता है, उनके रिटायरमेंट के क्या प्लान्स हो सकते हैं, या उनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं आपकी, उसके बारे में पढ़ना। इसी से मिलता हुआ एक वर्ड है आपका, जेरेंटो से ही मिलता हुआ एक वर्ड है, जैसे जेरा जो है आपका ग्रीक वर्ड है और इसी का एक आपने फ्रेंच वर्ड पढ़ा होगा सेनेक्स। सेनेक्स मीन्स भी होता है ओल्ड, ये आपका फ्रेंच वर्ड है जिससे मिलकर बना है आपका वर्ड सीनियर। सीनियर मीन्स क्या होता है? आपसे बड़ा, ओल्ड होना। यहीं पर एक वर्ड हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे लिखा है सिनाइल। सिनाइल्स मीन्स होता है ओल्ड होना, साइंस ऑफ एजिंग दिखना, जी जो जियो इंसान बूढ़ा दिखता है या उसमें कुछ भी फिजिकल चेंजेस दिखते हैं उसको बोलते हैं जो ग्रोइंग ओल्ड, बूढ़ा होता हुआ आपको दिख रहा है। और यहाँ पर एक वर्ड लिखा है सीनेट। सीनेट का मतलब होता है पार्लियामेंट, लेकिन ये आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है कहाँ की पार्लियामेंट को सीनेट कहते हैं। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगला वर्ड है आपका सीनियर। सीनियर मीन्स आपसे बड़ा होना, ओल्ड होना। इसी से वर्ड एक रिलेटेड बनता है आपका, क्या बोलते हैं उसको, जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर एक वर्ड है आपका senex means old, senescent means growing old, जो धीरे धीरे बूढ़ा होता है उसको बोलते हैं सेनेस्केंट। जहाँ पे भी स्केंट वर्ड लग जाता है इसका मतलब क्या होता है, स्केंट मीन्स होता है ओल्ड होना, बूढ़ा, धीरे धीरे बोल्ड होना, और स्केंट मीन्स होता है टू बिकम और ग्रोइंग, धीरे धीरे वो चीज़ बढ़नी या बदलनी। तो इसका आप देख सकते हो एक वर्ड आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा बार पूछा गया है। एक वर्ड है एडोस्केंट और दूसरा आपने भी कई बार एग्जाम में देखा होगा कॉन्वेल्स्केंट। दोनों वर्ड आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन दोनों वर्ड को तो आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। एडल्ट मीन्स क्या होता है, जब आप टीन एज से एडल्ट की तरफ बढ़ते हैं, एडल्टहुड की तरफ, तो उसको क्या बोलते हैं? आप एकदम से तो टीन एज से एडल्ट नहीं हो जाते हो ना, वो एक प्रोसेस होता है, बहुत स्लो प्रोसेस होता है। तो जब आप उस एज से ग्रोइंग एज में होते हो ना एडल्ट की तरफ, उसको बोलते हैं एडोल्स्केंट। एडल्ट मीन्स बड़ा और स्कैंट मीन्स धीरे धीरे उस तरफ से परिवर्तित होना। कॉन्वेल्स्केंट, जैसे आप देखते हो कि कई बार आप बीमार हो जाते हो, काफ़ी बड़ी बीमारी होती है, जैसे ट्यूबरक्लोसिस है या टाइफॉइड टाइप की बीमारी जिसमें आपकी बॉडी काफ़ी वीक हो जाती है, तो लोग पूछते हैं भाई अब ठीक हो, जूस वूस पिया करो, कुछ खाया वाया करो, कहते हैं ना। तो कॉन्वेल्स्केंट क्या हो जाएगा, जब हम बीमारी से धीरे धीरे रिकवर होते हैं, एकदम से तो नहीं कि हमने आज बीमारी से ठीक हुए और एकदम से पहले की तरह दौड़ने चले गए, नहीं हो सकता ना, एकदम से पहलवान नहीं बन सकते। तो वहाँ पे धीरे धीरे जब हम बीमारी से रिकवर होते हैं उसको बोलते हैं कॉन्वेल्स्केंट। एक और वर्ड होता है।
ऑब्सोलसेंट। इसको क्या बोलते हैं? ऑब्सोलीट से बना है। ऑब्सोलीट मीन्स क्या होता है? आउट ऑफ फैशन, जब चीज़ें चलन से बाहर हो जाती है। कई बार आप देखते हो कि फैशन सेंस आता है, साल या दो साल बाद वो पुराना हो जाता है। फिर अगर आपको कोई और बोलता है कि भाई आपने ये पहना, ये तो काफ़ी पुराना, ये तो आउट ऑफ फैशन है, तो क्या हो जाएगा? ऑब्सोलेंट मतलब क्या हो जाएगा? चीज़ें जब आउट ऑफ फैशन धीरे धीरे से जाती है, एकदम से नहीं जाती हैं। जब एकदम से चीज़ें आउट ऑफ फैशन जाने लगती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको क्या बोलते हैं? आउट ऑफ फैशन होना, चीज़ें जो होती हैं चलन से बाहर हो जाती हैं। तो आपको समझ में आया, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है अडोस्केंट और कॉन्वेल्सकेंट। इसके बाद हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपका क्या है? नेक्स्ट वर्ड है आपका ऑस्टियोपाथ। और अभी पाथ मीन्स आपने पढ़ा, पाथ मीन्स क्या होता है आपका? सफ़र करना, डिजीज़, जब चीज़ों आपको बीमारी होती है किसी चीज़ की। और ऑस्टियो मीन्स पढ़ा अभी हमने, क्या पढ़ा होता है? ऑस्टियो मीन्स होता है बोन, ब्लड वेसल्स। तो बोन क्या होती है, हड्डियाँ क्या होती हैं? जब ऑस्टियोपाथ की आपको ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर क्या कहते हैं कि आप कुछ एक्सरसाइज करिए, हाथ की, फिंगर्स की एक्सरसाइज करिए। तो उसमें क्या होता है, जब आपके ब्लड, ब्लड वेसल पे बोन का प्रेशर आ जाता है तो उसको क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपाथ। पाथ मीन्स सफ़र होना और ऑस्टियो मीन्स जब आपकी बोन्स है, आपको इसको कंफ्यूज नहीं होना है, ऑर्थोपेडिस्ट से कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे क्या है, जो आपकी हड्डियों का प्रेशर है ना वो ब्लड वेसल्स पे आता है, उसको क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपाथ। पाथ मीन्स आपको समझ में आया। पाथ को एक और वर्ड से हम समझ सकते हैं, पाथ को एक और वर्ड से इस तरह से समझ सकते हैं जिसको कि जैसे कि हम बोल सकते हैं पाथ मीन्स क्या होता है? सफ़र, डिजीज़। यहाँ पे आपने जैसे प-, होता है ना, आप जाते हो कई बार आपको बोलते हैं कि इस चीज़ का टेस्ट करवा लो, आपको ये प्रॉब्लम है, सीबीसी करा लो, तो आप कहाँ जाते हो? पैथोलॉजी जाते हो ना। तो पैथोलॉजी में क्या होता है, आपके डिजीज़ को ही डायग्नोज किया जाता है। वैसे ही वर्ड होता है सिंपैथी। दूसरा वर्ड होता है आपका empathy, the most important word, apathy, और आपका फेवरेट एंटीपैथी, क्योंकि लड़ाई तो हमेशा किसी ना किसी से होती रहती है। तो आपका फर्स्ट वर्ड क्या है आपका? पाथ, डिजीज। तो सिंपैथी, जब हम लोगों को किसी को देख के बहुत ज़्यादा संवेदना सा फील होती है, अरे इसका होमवर्क नहीं हुआ, अरे ये परेशान है, किसी भी तरह की आपको उसके लिए पॉजिटिव फीलिंग आती है कि हम उसकी किसी तरह से हेल्प कर दें, बहुत ज़्यादा दया फील होती है, तो उसको क्या बोलते हैं? सिंपैथी। पैथी मीन्स होती होता है हाव भाव को समझना, किस तरह से समझते हैं उसको हम देखते हैं। दूसरा वर्ड है एम्पैथी। एम्पैथी हमारा सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्यों हो जाता है? एम्पैथी क्या होता है, जैसे कई बार हम देखते हैं कि वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है या बहुत ज़्यादा हंस रहा है, रो रहा है, तो हम कैसे समझते हैं उसको देख कर ना, उसके हाव भाव को देख कर। जब हम चीज़ों के हाव भाव को देखकर समझते हैं तो उसको क्या बोलते थे? एम्पैथी। सिंपैथी क्या हो गया हमारे लिए पॉजिटिव फीलिंग। एम्पैथी हमेशा हम दूसरों के चेहरे को देख के, उसके हाव भाव को देख के समझते हैं। और आ मीन्स होता है ना न्यूट्रल हो जाना, जब हमें किसी के लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं, ना अच्छी फीलिंग्स हो ना बुरी फीलिंग। जैसे हम क्लास में या ऑफिस में कोई आया है नहीं आया, हमने ध्यान तक नहीं दिया कि वो हमारे ऑफिस में या स्कूल में आया है कि नहीं, हमें उससे कोई मतलब ही नहीं है, हमारे उसके अंदर नो इमोशंस हो जाए, किसी भी तरह के इमोशंस अगर आपके अंदर नहीं होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? अपैथी। और एंटीपैथी आपका फेवरेट, एंटी मीन्स लड़ाई होना, तो एंटीपैथी क्या हो जाएगी, जब हमें किसी के लिए निगेटिव फीलिंग आती है, किसी भी तरह की नेगेटिव फीलिंग हो सकती हो, उसको क्या बोलते हैं? एंटीपैथी होना। तो समझ में आया, पाथ मीन्स क्या होता है? डिजीज या आपकी इमोशंस को समझना। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं हम। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? नेक्स्ट वर्ड था हमारा ऑप्टोमेट्रिस्ट। ऑप्टोमेट्रिस्ट क्या होता है? ऑप्टो मीन्स आपने उस दिन समझा तो ऑपिकोस से, ऑपिकोस मीन्स क्या होता है? विजन, देखना। और मैट्रिस्ट क्या हो जाएगा? मैट्रिस्ट होता है मैट्रन मीन्स मेजर, जो हम अभी पढ़ चुके हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर, बैरोमीटर, थर्मोमीटर, ये जो इस तरह के मेजरमेंट होते हैं वो इस टाइप के मैट्रेस से ही आप समझ सकते हैं। मैट्रेस मीन्स किसी चीज़ को मेजर करने का, इंक्लूड करना। तो ऑप्टोमेट्रिस्ट क्या हो जाएगा, जो आपकी आंखों का आई विजन लेते हैं, उसको समझ के आपको ग्लासेस प्रोवाइड करते हैं। अगला वर्ड है the important word chiropractor. Chiro means होता है हैंड और प्रैक्टर मीन्स प्रैक्टिस करना। जैसे एंशिएंट टाइम पे क्या होता था कि आपको मैनिपुलेट करके अपने हाथों की एक्सरसाइज करके आपको जो भी प्रॉब्लम्स होती थी उसको ठीक किया जाता था, तो उसको बोलते थे चिरोप्रैक्टर। एक इसी से रिलेटेड वर्ड होता है चिरोपॉडिस्ट। पॉड मीन्स क्या होता है? पैर, और हाथ, चिरो मीन्स हाथ होता है, जो आपके पैरों को बेसिकली ट्रीट करता है, जो पैरों की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है, फूड रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है, वो चिरोपॉडिस्ट होता है। चिरो क्या, चिरोपॉडिस्ट क्या करता है, अपने हाथों का यूज़ करके, पहले के टाइम पे मोस्ट ऑफ द चीज़ें हाथों से होती थी, इसलिए यहाँ पे क्या वर्ड बोल देंगे, चिरोपॉडिस्ट। इसका एक वर्ड और समझ लेते हैं, चिरो मीन्स होता है, जैसे आपने पढ़ा कि पॉड मीन्स क्या होता है, पॉड मीन्स होता है पैर, तो आपने वर्ड पढ़ा होगा प्लेटिपस, आपने काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया होगा, ट्राईपॉड, पोडियम।
और क्या बोलते हैं उसको, ट्राईपॉड हो गया आपका, पोडियम हो गया है, ऑक्टोपस, तो ये सब क्या है आपके पल्स और पॉड, ये जो आपके होते हैं ये सब पैर से रिलेटेड होते हैं। Platypus, platypus, platy means plate means एकदम प्लेट, फ्लैटन होना। ऐसे जो मैमल्स होते हैं जिनके जो पैर होते हैं एकदम वेब्ड होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? प्लैटिपस। प्लैटिपस मीन्स उनके जो पैर होते हैं, पैर, और प्लेटी मीन्स एकदम फ्लैटन होना। ट्राईपॉड ऐसा पॉड जो आपका कैमरे का स्टैंड होता है उसके कितने पैर होते हैं? तीन पैर होते हैं। ट्राई मीन्स तीन। पोडियम जो हमारा जो प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे स्पीकर अपनी बात रखता है वो कहाँ पे जाता है? पोडियम। बेसिकली हम पैरों के बल पे वहाँ पे खड़े होते हैं ना, वहाँ पे हाथों के बल तो जाके नहीं खड़े हो जाते अपने, वहाँ पे जाके जब हम खड़े होके अपनी बा-, बात को कहते हैं, स्पीच कहते हैं, उसको बोलते हैं पोडियम। अगला वर्ड ऑक्टोपस, ऑक्टा मीन्स आठ होता है और जिसके आठ पैर हो उसको क्या बोल देंगे? ऑक्टोपस। आपको ये वर्ड समझ में आया? तो हम नेक्स्ट वर्ड मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या था? नेक्स्ट वर्ड था हमारा चिरोग्राफी। तो आपको समझ में आया, ग्राफी मीन्स लिखना और चिरो मीन्स हाथ। पहले के टाइम पे, आज के टाइम पे कंप्यूटर है, कंप्यूटर से पहले क्या होता था? टाइपराइटर होते थे, उससे पहले लोग खुद लिखते थे, लोगों से लिखवाया जाता था, उसको क्या बोलते थे? चिरोग्राफिस्ट। जो लिखते थे हाथों से अपने, मैनुअल टाइप नहीं, मतलब मैनुअल लिखा जाता था, उसको क्या बोलते थे? चिरोग्राफिस्ट। तो चिरो मीन्स हाथ और ग्राफी मीन्स टू राइट, जो अपने हाथों से लिखा जाता था उसको क्या बोलते थे? चिरोग्राफिस्ट। इसी का अगला वर्ड है graphologist. Graphy means to write, लिखना, और लॉजिस्ट मीन्स क्या होता है? स्टडी। जब कोई आपकी राइटिंग को देखकर समझता है कि हाँ आपने ये चीज़ लिखी है, आपकी राइटिंग इस तरफ से बनी है, आपने आई इस तरफ से बना हुआ, हर किसी की राइटिंग अलग होती है। हम राइटिंग को पढ़ के भी इंसान का कैरेक्टर, इंसान के बारे में बता सकते हैं वो किस तरह का इंसान है, तो उसको क्या बोलते हैं? लॉजिस्ट। तो ग्राफोलॉजिस्ट क्या होता है? जो आपकी बेसिकली हाथ को समझता है। यहीं पे सेम वर्ड हो जाता है चिरोमैंसी। मैंसी मीन्स होता है प्रेडिक्शन करना, जो आपकी पाम रीडिंग करता है, जो आपकी हाथ रीडिंग करता है, उसको क्या बोलते हैं? चिरोमैंसी। मैंसी मीन्स प्रेडिक्शन करना, इस टाइप के वर्ड को क्या बोलते हैं? चिरोमैंसी। ग्राफी, ग्राफोलॉजिस्ट क्या होता है? जो आपकी राइटिंग को देखकर समझता है, राइटिंग पर एनालिसिस करता है, उसको बोलते हैं ग्राफोलॉजिस्ट। और जो आपके हाथ को देख के आपके प्रेडिक्शन करता है उसको क्या बोलते हैं? चिरोमैंसी। नेक्स्ट वर्ड आपका है, नेक्स्ट वर्ड पर आते हैं आपके कैलीग्राफी। कैलीग्राफी मीन्स कैलोज जो है आपका एक ग्रीक वर्ड है, कैलोज मीन्स क्या होता है? ब्यूटी। और ग्राफी मीन्स अभी आपको पता है लिखना, टू राइट, तो कैसा लिखना? ब्यूटीफुल लिखना, ब्यूटीफुल लिखना। पहले के लोग टाइम पर जब कंप्यूटर नहीं था, बहुत सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखते थे, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में, डिफरेंट डिफरेंट ब्रशेस या पे, ब्र-, पेन का यूज़ करते थे, पेन का यूज़ करते थे, पेन ब्रश का यूज़ करते थे, तो उसको क्या बोलते थे? कैलोज। अच्छा, कुछ लोगों की राइटिंग तो बहुत ब्यूटीफुल होती है, स्पेशली उनको लिखवाने के लिए पेंटर्स को बुलाया जाता था, उनको तो बोल दिया कैलीग्राफी। अब तो ये पहले के टाइम पर हो गया। अभी कुछ बच्चों की राइटिंग आपने देखी होगी बहुत ज़्यादा ही सुंदर होती है, आप ज़्यादा ही इसका मतलब समझ रहे होगे, कैकोज।
मीन्स होता है अगली, जिसको बोलते हैं चीटा वाली राइटिंग, घसीटने वाली राइटिंग, स्क्रॉली राइटिंग। क्या बोलते हैं? स्क्रॉली राइटिंग। तो उसको क्या बोल देंगे? आपका वर्ड हो जाएगा कैकोग्राफी। क्या वर्ड हो जाएगा? कैकोग्राफी। ग्राफी मीन्स लिखना। हमने कैसा लिखा? बहुत ज़्यादा स्क्रॉली राइटिंग में, बहुत ज़्यादा गंदी राइटिंग में, जो पढ़ने लायक नहीं होती, जिसको आप समझ नहीं सकते उसने क्या लिखा है, उसको क्या बोलते हैं? कैकोग्राफी। और जिसने बहुत सुंदर लिखा होता है, जो ब्यूटीफुल तरीके से लिखा होता है, उसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? आपका कैलीग्राफी। और ये क्या हो जाएगा? कैकोग्राफी। समझ में आया आपको? नेक्स्ट वर्ड मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपका क्या है? फोटोग्राफी। फोटो मीन्स, अच्छा ग्राफी मीन्स क्या होता है? ग्राफी मीन्स लिखना होता है। फोटो मीन्स क्या हो जाता है? लाइट। जब हम लाइट पर लाइट से लिखते हैं, फोटो में क्या करते हैं? बेसिकली लाइट का ही तो सारा खेल होता है। अगर लाइट ना हो तो क्या आप फोटो क्लिक कर लोगे? आपके मोबाइल में भी आजकल नाइट स्पेशल कैमरेज हो गए हैं, तो उसमें भी लाइट जलती है ना, तो लाइट क्या होता है? फोटो जो होता है वो आपका लाइट से रिलेटेड होती है। और ग्राफी मीन्स लिखना। जब हम लाइट से लिखते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? फोटोग्राफ। फोटोग्राफ आपकी बेसिकली कहाँ से बनती है? लाइट से बनती है। सेम आपका वर्ड हो जाता है टेली। टेली मीन्स जैसे पहले टेलीग्राम आते थे तो वो कहाँ से आते थे? नेबर के यहाँ से आते थे, दूर से आते थे। तो टेली मीन्स डिस्टेंस। टेलीग्राफ क्या हो जाएगा? जब हम डिस्टेंस वाला लिखते हैं, डिस्टेंस के लिए लिखते हैं तो क्या हो जाएगा? जब आपको डिस्टेंस से काफ़ी कुछ प्राप्त होता है तो उसको बोलते हैं टेलीग्राफी। सेम आपका वर्ड है फोनोग्राफी। फोन मीन्स, फोन से आपसे सबसे पहले क्या आती है? आवाज़, साउंड। फोन मीन्स क्या हो जाता है? साउंड। जब आपको साउंड आती है तो उस पर क्या बोल जाते हैं? और ग्राफ मीन्स लिखना। जब हम साउंड के लिए लिखते हैं तो क्या हो जाएगा आपको? फोनोग्राफ, फोनोग्राफी। एक वर्ड है आपका biography. Bio means life, bio means life. Autobiography, auto word हम नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। वैसे ऑटो मीन्स होता है सेल्फ, तो ऑटोबायोग्राफी जब हम अपने बारे में लिखते हैं, और बायोग्राफी जब हम दूसरों की लाइफ के बारे में लिखते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? लाइफ बोलते हैं। इसके बाद अगला वर्ड हम मूव करते हैं। ठीक है, आज की क्लास हमारी समाप्त हो चुकी है। तो हम thank you for watching this video. If you like my video please do not forget to share, subscribe and press the bell icon.